system app या फिर कहें pre install app आज के समय में आपको लग भग सभी स्मार्ट फोनों के अंदर आसानी से देखने को मिल जाता है तो कई बार हमारे फोन में कम storage होने के वज़े से यह जो system apps होते हैं या फिर कहें pre install apps होते हैं यह हमारे फोन में कुछ ज्यादा ही storage को खाते हैं जिसके वज़े से हमारे पास एक notification आता है low internal storage problem तो कई लोग apps को delete करते हैं तो कुछ लोग system apps को delete करने की कोशिश करते हैं तो वह जो app है वह डिलेट नहीं होता वहां पर बस आपको एक disable का option बताता है तो क्या ऐसा कोई तरीका है जिससे हम system app को install कर सकते हैं कि बिना root के system apps को install किया जा सकता है या फिर root की method से system apps को delete कर सकते हैं यह possible है वेल यह सारा जानने के लिए आपको इस वीडियो को लाज तक देखना होगा जिसके बाद आपकी सारे doubts क्लेयर हो जाएंगे हेलो गाइस मैं बनो सारू आपका स्वागत करता हूँ टेक्नोलजी के लिए चैनल में आगे बटने समय में आपको बता दू अगर आपने तक हमाने चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इस घंटी पे दबातो ताकि मैं जब भी कोई इस नया वीडियो अपलोड करो computer, internet और mobile से related तो इसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके अंड्रोइड फोन में आज की समय में आपको कई सारे ऐसे एप मिल जाएंगे जो पहले से इंस्टॉल होते हैं और यह एप्स हमारे फोन के स्टोरेज को खाते हैं जिसके वज़े स इसे हम इन एप्स को डिलीट करने की कोशिश करते हैं तो यह एप्स डिलीट नहीं होता फरे अब यहाप स्क्रीन में देख सकते हैं मैं Google Chrome को अंस्टॉल करने की कोशिश करना हो तो यहाँ पर आपको स्रिफ डिसेबल का ओप्शन दिखा रहा है अंस्टॉल का ओप्शन नह जाते हैं system apps को install करने के लिए सबसे पहला है root method और दूसरा है without root method जिसमें आपको deep blotter tool का इस्तमाल करके दिखा जाता है तो क्या वाकई में ये deep blotter tool बिना root के आपके mobile से system apps को delete कर देता है क्या ये possible है आईए एक एक करके इन methods की सचाई जान लेते हैं जिसके बाद आपके सारे doubts क्लियर हो जाएंगे सबसे बहुता method आता है root method system apps को install करने के लिए ये बिल्कुल possible है आप root करने के बाद अपने phone से किसी भी तरह की system apps को आसानी से delete कर सकते है ये बिल्कुल possible है तो इसके लिए आपका phone root होना बेहत जरूरी है और root करने के लिए एक अलग procedure है एक अलग method है जिसके बाद आपका जो phone है वो root हो जाता है जिसके बाद आप अपने phone से किसी भी तरह के system apps को आसानी से delete कर सकते हो एक क्लिक के अंदर ये बहुत ही आसान है root करने के बाद अगर आप अपने phone को root कर लेते हो और इसके बाद अपने phone से कुछ ऐसी system apps या फिर कहें system file को delete कर देते हो तो इसके बाद आपका जो phone है वो dead हो सकता है या फिर कहें brick हो सकता है या फिर कहें पूरी तरह खराब हो सकता है इसलिए दोस्तों मैं आप लोग को recommend नहीं करता कि आ इसका लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जागा या फिर मैं वीडियो के description पार्ट में डाल दूंगा आप आप जाके देख सकते हैं कि आखिर में यह root होता क्या है तो root एक method है जो की possible method है जिसकी मतद से आप आसानी से अपने phone से किसी बी तरह के apps को आसानी से एक single click में delete क कर सकते हैं या फिर कहें अंस्टॉल मार सकते हैं इसके बाद जो आपको next method बता जाता है system apps को अंस्टॉल करने के लिए वो है without root method जिसमें आपको dblotter tool का इस्तमाल करके दिखा जाता है तो इस method में आपसे कहा जाता है कि dblotter tool को अपने computer में download कीजिए उसके बाद इसे open उसके बाद अपने software को open करें open करने के बाद वहां पर आपके mobile में जितने भी apps install है उसका सारा लिस्ट आजाएगा उसके बाद आपको जिजिस apps को install करना है उसे unselect कर लीजिए और simply apply पे click कर लीजिए उसके बाद आपके mobile से system apps दिलेट हो जाएगा या फित कहें अंस्टॉल कि इस तरह से आप अपने phone से system apps को delete कर सकते हैं लेकिन जो सचाई वो यह है कि ऐसा method apply करने से आपके phone से सिर्फ वो apps hide होगा या फिर कहें छुपेगा और कुछ नहीं होगा तो अगर आपको अपने phone से system apps को delete करना है या फिर पूरी तरह से uninstall करना है तो इसके लिए basically एक ही method ह अपने phone से system apps को delete नहीं कर सकते हैं जैसा आपका phone चल रहा है वैसे ही चलाओ system apps को अंस्ट्राल करने की ज़रत नहीं है अगर इसके वज़े से आपके phone में internal storage problem आ रहा है तो इसके लिए basically आप एक tips अपना सकते हो आपके phone के settings में जा सकते हो application में जा सकते हो और वहां पर जाके जो भी system apps है जिनका आप बिल्कुल भी इस्तमाल नहीं करते हैं उनके data को clear cache कर दो उसके बाद इस apps को stop कर दो या फिर कहें इसके बाद आपके phone में कुछ storage free हो जाएगा और वह जो भी app storage खा रहा था वह storage नहीं खा पाएगा तो यही टिप से अगर आपने phone को root करते हो तो ऐसे में डर है आपके phone की security खतम हो जाएगी और आपका जो phone है वह brick भी हो सकता है खराब भी हो सकता है अब आपके सारे doubts क्लियर हो गए होंगे system maps को लेके तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा और इससे कुछ सीखने को मिला तो वीडियो को like जरूर कर देना और नीचे comment करके बताना कि आपको यह वीडियो कैसा लगा इसके अलावा अगर आपको इसी तरह की वीडियो के साथ तब तक के लिए good bye